कि आप लोग कह रही हैं कि हम नृत्य नृत्य संगीत करते हैं, लेकिन बावजूद इसके पूरा गांव ये कहता है कि आप जिस्म फरोशी का धंधा करती हैं। ये संभव कैसे है कि आप लोगों के अगेंस्ट में पूरा गांव कैसे जा रहा है? कितनी कमाई होती है आपकी?
देखिए, कमाई का कोई वो विशेष ज़रिया नहीं है। हम लोग कोई सर्विस तो है नहीं, जिसका जैसा है उसी हिसाब से मिलता है। किसी को दस हज़ार, किसी को पाँच हज़ार, किसी को पंद्रह हज़ार।
शादी हुई है आपकी?
जी नहीं, हम कला करते हैं, शादी की क्या बात है इसमें?
आपकी भी शादी नहीं हुई है?
नहीं नहीं, शादी नहीं हुई।
शादी नहीं हुई।
Tawaif की शादी नहीं होती है सर।
नृत्य कला करते
नृत्य कला करते हैं, Tawaif की शादी नहीं होती। दस लोग आते हैं, कला सुनते हैं, एक से संबंध रहता है, अपना अपना जीवन काट लेते हैं। हम लोग खुल कर बोल रहे हैं।
अभी हम उत्तर प्रदेश के वसुका गांव में हैं, जहां की महिलाओं के ऊपर ये आरोप लगाया जाता है कि ये महिलाएं वैश्यावृत्ति में लिप्त हैं। नाच गाना की आड़ में साहब ये धंधा करने वाली महिलाएं हैं और जितनी महिलाओं को आप देख रहे हैं इन सभी के ऊपर ये आरोप लगाया गया है कि ये जिस्म फरोशी का धंधा करती हैं और बड़े ही धूमधाम से, बड़े ही प्रचार के साथ, नाच गाने के साथ ये लोग कर रही हैं। इस प्रकार का आरोप इन महिलाओं पर लगाया गया है। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम पिंकी है।
क्या करती हैं आप?
मैं नृत्य कला से जुड़ी हूँ, नृत्य कला करती हूँ।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सोना है, मैं नृत्य संगीत करती हूँ।
अ, क्या करती हैं आप?
मेरा नाम मुस्कान, मैं नृत्य संगीत करती
क्या करती हैं आप?
मेरा नाम सपना है, मैं कलाकार हूँ, प्रोग्राम करती हूँ।
क्या करती हैं आप?
हम खुद तो आप नाच गाना करते थे, अभी भी नर्तकी हैं।
क्या करती हैं आप?
हम नर्तकी हैं, हमारा नाम अफसाना है।
क्या करती हैं आप?
नृत्य कला का कार्य करते हैं।
क्या करती हैं आप?
नृत्य कला का कार्य।
क्या करती हैं आप?
नृत्य कला का कार्य करते हैं।
अब ये तमाम महिलाएं ये कह रही हैं साहब कि मैं नृत्य कला का काम करती हूँ, नाचने गाने का काम करती हूँ। ये प्राचीन कला है जो जो ये लोग बता रही हैं। इस तरीके की कला कोई आज से नहीं चली आ रही है, पहले से भी चली आ रही है। लेकिन अब सवाल उठता है कि जब समय बदला, धीरे धीरे समय बदलने की आड़ में इस तरीके का धंधा भी, जिस्म फरोशी का धंधा भी फलता फूलता गया। इनके ऊपर ये तमाम आरोप लगाया गया है। अब मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ कि जब आप लोग कह रही हैं कि साहब हम नाच गाना करते हैं, तो आप लोगों के ऊपर ये क्यों कहा जाता है कि ये तमाम महिलाएँ सेक्स वर्कर हैं, ये तमाम महिलाएँ जिस्म फरोशी का काम करती हैं, ये तमाम महिलाएं अपने देह व्यापार का काम करती हैं, ऐसा क्यों आरोप लगाया जाता है आपके ऊपर?
पहले हम लोग देते थे उसको पैसा, अब नहीं दे रहे हैं। और खुद प्रधान खुद यही करता है, उसकी बहन माँ भाई यही है, Tawaif Tawaif का बेटा ही है वो, कोई अन्य नहीं है। आज भी उसके घर में चल रहा है, आज भी उसकी बहन गया में कमा रही है, उसकी फ़ोटो रखे हैं, देख लीजिए, देख लीजिए, उसकी बहन अभी गया में धंधा कर रही है। हम लोग को धंधे में डाल रहा है, जैसे अपने बहन को डाले वैसे हम लोग को डाले। हम लोग कला करते हैं।
समझ इस बात का हमें नहीं आता कि आप लोग कह रही हैं कि हम नृत्य नृत्य संगीत करते हैं, लेकिन बावजूद इसके पूरा गांव ये कहता है कि आप जिस्म फरोशी का धंधा करती हैं। ये संभव कैसे है कि आप लोगों के अगेंस्ट में पूरा गांव कैसे जा रहा है?
पूरी गांव नहीं है सर, ये सिर्फ हमारे मोहल्ले के लोग हैं, लफंगे लोग हैं, कोई दानेदार नहीं है।
जो हम लोग पर आरक्षण लगाया ना, हम ही लोग से उन लोग भी जुड़े हैं। हम ही लोग उन लोग को देते थे, नहीं अब दे रहे हैं, इसकी वजह से आरक्षण लगा रहा है। अब बेसिया बना दें या कुछ, अब उन्हीं लोग के बहन बेटी अब कुछ भी वो बना सकते हैं, लेकिन हम लोग जाएँगे कहाँ? प्रधानी हम लोग को जगह दे दें, कहाँ कहीं हम लोग जाएँगे नहीं, हम लोग को प्रधानी जगह दे दें, कहीं दे दें, हम लोग वहीं पर अपना कार्यक्रम चालू कर दें।
आ, आ, आप लोगों को हटाने की भी बात की जा रही है, आप लोगों को हटाने की भी बात की जा रही है, आप लोगों को खदेड़ खदेड़े जाने की भी बात की जा रही है, आप लोगों को भगाए जाने की बात की जा रही है, तो इस तरीके की आवाज़ क्यों उठ रही है? आप लोग कब से यहाँ पर हैं?
हम लोग शुरू से हैं, जब से हमारा गाँव है तब से हैं, कोई नए नहीं हैं हम लोग। और ये खदेड़ने जाने की बात है, ये गलत है। हम लोग 500 सालों से हैं, हम लोग का गाँव जब से बसा है, सारे समाज के लोग हैं, सारे गाँव के लोग हैं और किसी भी गाँव के लोगों को आपत्ति नहीं, पढ़े लिखे शिक्षित लोगों को कोई आपत्ति नहीं है, कभी थी ही नहीं। अगर होती तो इतने वर्षों से चला आ रहा है, बड़े लोग भी यहाँ इस गाँव में रहते हैं, वो लोग हम लोगों को कब का हटा के फेंक दिए होते, हम लोगों को हटा दिए होते, पर ऐसा नहीं है। ये इन लोगों का षड्यंत्र है, हम लोगों को फंसाए जाने का। हम लोग नृत्य कला का काम करते हैं और कुछ नहीं।
पूरा गाँव इकट्ठा होकर ये कहता है कि हमें वसुका का नाम लेने में एक हिचक होती है। पूरा गाँव ये कहता है, नेट नेट पर भी जब आप सर्च करेंगे तो आपको कहीं ना कहीं वसुका डालते ही तमाम देह व्यापार और रेड लाइट एरिया, तमाम इस तरीके की चीज़, तमाम इस तरीके की चीज़ें आती हैं। उसके बावजूद एक चीज़ और भी सामने आता है कि तमाम न्यूड न्यूड वीडियो भी आती है। कहीं ना कहीं इस तरीके का न्यूड वीडियो जो आ रहा है, नंगेपन का जो अश्लील वीडियो आ रहा है, कहीं ना कहीं जो बच्चे रह रहे हैं, चाहे वो आपके घर के बच्चे रह रहे हों चाहे और किसी के, कहीं ना कहीं वो असर डालेगा उस पर।
हम लोगों का शुरू से यही कहना है कि अगर हम लोग गलत हैं तो हम लोग जो है प्रशासन के साथ हैं, हमारे खिलाफ कार्रवाई करा के आप देख लीजिए, उन्होंने कार्रवाई कराया, उनको कुछ नहीं हासिल हुआ। और जहाँ तक रही बात वीडियो की, वीडियो का सवाल है, तो सर हम लोगों का यही कहना है कि जो गलत है, जो किया है उसको आप दिखाइए।
अच्छा, आप आप लोगों में से कोई किसी का आप आ, आप लोगों में से किसी का वीडियो नहीं है?
कोई नहीं है, किसी का भी नहीं है।
किसी का नहीं है।
अच्छा, किसी का वीडियो नहीं है।
किसी का नहीं, वो प्रधान के रिश्तेदार है, वो बनवा कर हमारे मुद्दा खड़ा करके हमारा कला बंद किया है। ये प्रधान खुद किया है, प्रधान का किया दिया है, इसको बंद करने के लिए रंगदारी मांग रहा था, हम रंगदारी नहीं दिए।
आपसे रंगदारी कौन मांग रहा है?
हमसे चुन्नू प्रधान मांग रहे हैं, चुन्नू प्रधान के लफंगे मांग रहे हैं। और जो ये है मौलाना एजाज, एक एक लाख रुपया माँगता है हम लोगों से जमीन बांधने का।
किस किस बात की रंगदारी मांगी जा रही है आपसे?
हम लोगों से रंगदारी कि तुम लोग यहाँ धंधा करोगी, काम करोगी, तुम लोगों को कस्टमर ला के बारह बजे रात को हम देंगे, वो हमको रंगदारी दो।
कितनी आमदनी हो जाती है आपकी?
देखिए हमारी कला, हम लोग कला करते हैं। हम लोग जैसे नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में ये सब करके हम लोग तीन लाख, चार लाख, ढाई लाख, दो लाख, जो जैसा रहता है वैसा प्रोग्राम कर लेता है। जैसे हम प्रोग्राम में गए, पाँच हज़ार का हमारा सट्टा हुआ, अगर हम स्टेज पे चढ़ गए तो हमको लाखों इनाम मिल सकता है, पाँच रुपया भी नहीं मिल सकता है। इनाम मिलता है, इनाम के वजह से हम लोग जीते खाते हैं।
आ, अच्छा कि, अच्छा कितनी कमाई हो जाती है आप लोगों को?
अपना मनोरंजन दिखा।
कितनी कमाई हो जाती है? कितनी कमाई होती है आपकी?
देखिए, कमाई का कोई वो विशेष ज़रिया नहीं है, हम लोग कोई सर्विस तो है नहीं, जिसका जैसा है उसी हिसाब से मिलता है, किसी को दस हज़ार, किसी को पाँच हज़ार, किसी को पंद्रह हज़ार, यही करके लगन बुक होती है। और बाकी जो है हम लोग परफॉर्म करते हैं तो उसी पे लोग खुश होके, पब्लिक खुश के खुश होके जो भी इनाम दे दे हम लोगों को अपनी तरफ से।
अब आपके आपके इस सवाल पर वो लोग काउंटर करते हैं, वो लोग ये कहते हैं कि साहब इनके पास तो बड़े बड़े बंगले हैं, इनके पास तो दो दो तल्ला का मकान है, इनके पास तो इतने इतने स्क्वायर फीट, तीन तीन चार चार हज़ार स्क्वायर फीट एरिया का मकान है। इस पर आप लोग क्या कहेंगे?
ठीक है, हमारे पास है तो प्रधान अपने कमाई से जिसमें है अपने कमाई से बनाए, उसका अगर साबुत दे दें तो हम भी अपना साबुत देने के लिए तैयार हैं। वो अपना जांच दिखा दें, उसके बाद हम लोग दिखा देंगे, हम लोग तैयार हैं।
अच्छा इस अच्छा इस बात का प्रूफ आप दे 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 पाएंगी कि आप घर कैसे बनवा पाई, दो दो तल्ला का मकान कैसे दे दे पाएंगी?
हाँ, हम दे देंगे। हाँ, दे देंगे, जरूरत पड़ेगा अगर वो दे देंगे, जब वो दे देंगे, अपना पूरी जानकारी दे देंगे तो हम देने के लिए तैयार हैं। हम लोग महिला हैं, हम लोग भी जीने के लिए कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन अगर प्रधान दे देंगे तो हम भी दे सकते
सभी लोगों की बातों को यदि गौर से आप सुनिए तो कहीं ना कहीं इनके मन में लग रहा है कि ये भी सत्य बोल रहे हैं। चलिए एक क्षण के लिए मान भी लिया कि ये लोग सत्य बोलते हैं, लेकिन अब सवाल आता है कि एक महिला किसी महिला का इस तरीके से टीका टिप्पणी कर रही है।
कभी कहीं पेशाब कर दिया, कभी कहीं शराब की बोतलें किसी के दरवाजे पे फेंक के मार दी, किसी की लड़की को राह चलते छेड़ दिया। पूछते हैं कि यहाँ पे फला रंडी कहाँ रहती है, फला औरत कहाँ रहती है, यहाँ सट्टा कितने का लिखाएंगी आप?
अच्छा, ऐसा बोला जाता है।
हाँ, ऐसा बोला जाता है। आप एक रात का कितना लेंगी, दो रात का कितना लेंगी, हम लोग चार आदमी हैं, आप कैसे? तो ये
कितना घर होगा इस तरीके का जो जो वैश्यावृत्ति में अभी भी लिप्त है?
दस पंद्रह घर होंगे। दिखा दूं कि वो घर आप देख सकते हैं, वो जी जी वाइट वाला है, ये भी घर, ये भी जब ये नंगे नंगे वीडियो देखेंगे तो इन पे क्या उस चीज का असर पड़ेगा, ये कहाँ तक पढ़ाई कर।
ये जो वाइट जो, जो वाइट वाला ये है। एक महिला, मैं मुझे पहले जब पुरुष ये बोले तो मुझे हो सकता है पुरुष पुरुष की बातों को इग्नोर किया जा सकता है, लेकिन जब एक महिला होकर एक महिला एक महिला का की बुराई कर रही है और वो ये आरोप लगा रही है आप लोगों के ऊपर कि आप लोग जिस फरोशी का धंधा कर रही हैं, हमारे बच्चे पढ़ लिख नहीं पा रहे हैं, हमारे बच्चों का एडमिशन नहीं हो रहा है, इस पर आप क्या कहिएगा?
कुछ नहीं, ये सब ढोसला है, ये सब रंगदारी के वजह से हो रहा है।
अच्छा बाद में बात।
अब हमारे भाई बाप हैं तो हमारी बात न मानेंगे और कुछ नहीं है। और जो बोल रही है ना, उसका क्या नाम है, सायरा, जो बोल रही है ना, वो कोई नीक नहीं है।
सायरा।
चार बार भग चुकी हैं, चार बार भग चुकी हैं, वो कोई अच्छी नहीं है।
जूता मारती भी समाज।
जूता मारती है बीच समाज में अपने पति को। एक दिन तो ऐसा हुआ था ना, ये सब दो महीना पहले की बात है, अपने पति को रात भर नंगा खड़ी थी रोड पर, खड़ी करी थी। प्रशासन पुलिस में केस भी की थी, थाना गहमर थाना पर। तो वो क्या कहेगी अच्छा हम लोग के लिए।
कौन कौन है आप लोगों के घर में?
हमारे घर में हम लोग दस फैमिली हैं, फिरोज के बच्चे हैं, दस फैमिली हैं।
कौन कौन है परिवार परिवार में?
हमारे बाप का नाम है फिरोज।
शादी हुई है आपकी?
जी नहीं, हम कला करते हैं, शादी की क्या बात है इसमें।
आपकी भी शादी नहीं हुई है?
नहीं नहीं, शादी नहीं हुई।
शादी नहीं हुई।
Tawaif की शादी नहीं होती है सर, नृत्य कला करते हैं, Tawaif की शादी नहीं होती।
जी, हम लोग नृत्य कला करते हैं।
दस लोग आते हैं, कला सुनते हैं, एक से संबंध रहता है, अपना अपना जीवन काट लेते हैं। हम लोग खुल कर बोल।